हलो एव्रिवान जय बोलेना ताई हूप आप सब लोग बहुत ही साधा अच्छी होंगे आज हम जो रीडिंग करने वाले हैं वो देखेंगे कि आपकी लाइफ में आपकी सारी प्रॉब्लम्स कब खतम होगी आपकी लाइफ में अच्छा वक्त कब आएगी ठीक है उसके लिए आपको आपका डेटो बोथ चूस करना है अगर आपका डेटो बोथ 1 से लेकर 16 की बीच में है तो आपको पाइल 1 चूस करनी है और अगर आपका date of birth 17 से लेकर 31 के बीच में है तो आपको pile 2 चूस करनी है ठीक है, सो चलो start करते है Hello my beautiful pile number 1 अगर आपका date of birth 1 से लेकर 16 के बीच में है तो यह आप logo की reading है, अच्छे से देख लो आप ठीक है, चलो अभी start करते हैं, मैं इसको यहां रखती हूँ Let's see, आपकी life में अच्छा वक कब आएगा These are your article cards, जो हम बाद में सब निकाल के देखेंगे Messages, Guidance, आपके लिए बहुत सारे हैं यहां पर Because हमें life में Guidance की भी बहुत जरूरत होती है सिर्फ messages मिलने से हम confused हो जाती हैं कभी-कभी, right? पहला card हमारे पास जो है यहां पर King of Ones है मुझे इसा लग रहा है कि Aries, Leo, Sagittarius की energy है मुझे इसा लग रहा है कि Maybe आपका जो life है Sorry मैं कहां रखो थोड़ा सा आज मैंने camera का angle change किया है So मैं confused हो रही हूँ Yes, one second Yes, so मुझे इसा लग रहा है कि With this King of Ones आप बहुत टाइम से I think किसी चीज का बहुत जादा इंतजार कर रहे हो वो चाहे आपकी शादी के लिए हो या फिर वो चाहे हो तकता है आप अपने life में कुछ तरीके से Freedom चाते हो, Financial Freedom चाते हो You know, आप बहुत टाइम से एक luxurious life के लिए wait कर रहे हो जो कि आपको बहुत जादा जरूरत है या फिर आपको लगता है कि बहुत जल्दी ये वक्त आपके लिए आएगा With this king of wands, क्योंकि king की energy है तो definitely आपको भी king की तरह ही कुछ मिलने वाला है बहुत जल्दी खास कर कि ये जो मिलेगा ये luxury से related होगा finance से related होगा ठीक है, तो finance अच्छा होगा पैसा मिलेगा तो इनसान को वैसे ही luxury मिलता है तो बहुत जल्दी आपका जो बुरा वक्त है वो खतम होकर आपको luxury मिलेगी, पैसा मिलेगी ठीक है, यहाँ पर है The Hanged Man Cancer Scorpio Pisces Six of Swords Gemini, Aquarius, Libra and Strength Leo Energy मुझे अज़ा लग रहा है कि पहली ही card आपका इसने सब कुछ बोल दिया मुझे अज़ा लग रहा है आप किसी चीज का बहुत साथा weight कर रहे हो जैसे with this Hanged Man आपका कुछ चीजे बहुत अटक गई है जैसे आप बहुत टाइम से चाहा रहे हो, मेरा ये हो, मेरा वो हो बट आपका जो चीज है वो पूरी तरीके से कहीं पर फस गया है, कहीं पर अटक गया है आपको यसा लगता है कि मैं इस situation से कैसे निकलूँ अभी तक ये situation था, बट आगी जाकर मुझे इसना लग रहा है कि दीरे दीरे ये जो आपका situation है, ये stable होगा, ठीक है, ये hanged man in reverse है मतलब आप पहले किसी सोच में पढ़ गए थे किसी दुविदा में पढ़ गए थे और अभी कुछ टाइम के बाद आपका जो है चीज़े, you know, एक stability आजाएगी मुझे उसा लग रहा है कि आप में से बहुत सारे लोग यहां पर doctor हो या फिर, you know, कोई ऐसा काम करते हो healer वगेरा का काम करते हो या फिर कोई ऐसा daring वाला काम आप बहुत जादा करते हो आप बहुत spirituality के तरफ आपका ध्यान मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको believe है help करने में आप believe करते हो कि लोगों को help करें तो बहुत अच्छा होगा right so आप helping nature के बहुत जादा हो मुझे ऐसा लग रहा है और वही यहीं चीज़ एक दिन जाकर आपको एक success दिलाएगी क्योंकि हम जो help करते हैं किसी को भगवान किसी ना किसी तरीके से हमको उसका जो है फल देते हैं definitely ऐसा लग रहा है कि आप बहुत जल्दी कहीं you know travel कर सकते हो दूर जा सकते हो with your family you know मुझे खास करके family लग रहे है अगर आप married हो अगर आपके एक बच्चा है एक और wife है या फिर husband है आप उनके साथ कहीं जा सकते हो मुझे असा लग रहा है कि आपकी जो भी परिशानी है वो place change करने से definitely यहां पर जो है काफी हद तक परिशानी खतम हो जाएगी बाकी आप बहुत जाद आपको strong बन की रहने की जरूरत है आपकी life में जो सब हो रहा है life में अगर कुछ चीज hold पर चला जाता है जिस तरीके से हम चाहते हैं हमें नहीं मिलता वो success वो abundance तो हम बहुत परिशान हो जाते हैं और आप इस परिशानी के period में भी मुझे बहुत जादा strong दिख रहे हो so definitely यहां पर मुझे जादा लग रहा है कि आपको जादा परिशान होने के जरूरत नहीं है क्योंकि आपका जो time है वो बहुत जल्दी stability के तरफ आपको लेकर जा रही है next हमारा है three of swords Gemini Aquarius लग रहा and the star okay Aquarius मुझे ऐसा लग रहा है कि maybe आपका दिल बहुत ही जादा बुरी तरीके से चूटा है हो सकता है कि आपकी जो person है आपके जो love interest है उनकी तरफ से आपको शाद धोका मिला है या फिर ऐसा कुछ हो गया है कि शादी नहीं हो पाई आप दोनों की या फिर शादी में कोई और third party enter कर गया तो आप जो है इस वक बहुत जादा hurt हो या फिर आप कहीं न कहीं past में बहुत जादा hurt थे जो की मुझे लग रहा है काफी जादा you know दिल तूटने वाली feelings आपकी बहुत जादा थी but my dear यहाँ पर the star है आगे जाकर आपका जो time है वो इतना अच्छा होगा कि आप जो भी trauma से आपकी जंदिकी में आप वहाँ से निकल जाओगे क्योंकि यहाँ पर मुझे एक ending दिख रही है definitely परिशानी की ending दिख रही है definitely आप इस परिशानी से बाहर निकलते हुए मुझे दिख रहे हो आप एक star की तरह चमकते हुए मुझे दिख रहे हो आप जितना spiritual होते जाओगे आपकी life में उतना ही stability होगा spiritual का मतलब यह नहीं कि दिन भर भगवान, दिन भर angels की बाते हम करते रहे या फिर उनको pray करते रहे वो सब हमारे दिल में होता है right तो हम life में काम करते रहे और भरूसा भगवान के उपर रखते रहे तो definitely यह होगा बाकी मुझे लग रहा है आपकी जो चक्रा से वो बहुत अच्छे से balance है आपकी कुछ जादा चक्रा से imbalance नहीं है मुझे थोड़ा सा heart चक्रा imbalance लग रहा है बाकी उसके अलावा मुझे आपकी सारी जितने भी हमारे solar plexus हो गया throat हो गया जितने भी हमारे चक्रा root चक्रा हो गया सब कुछ मुझे आपकी balance दिख रही है जिसकी balance होने से हम life में growth करते हैं आपके आपके life में आप जितना जादा angels को भरोसा करते हो definitely angels भी यहाँ पर है जो आपको भरोसा दिलाते हैं वो आपको help करने में believe रखते हैं angels यहाँ पर believe करते हैं कि आप अगर उनके उपर भरोसा कर रहे हो वो भी आपको help करेंगे यहाँ पर angelic blessings आपके उपर बहुत जादा है मुझे दिख रहा है यहाँ पर है trickery okay with this trickery मुझे असा लग रहा है कि आपके साथ बहुत सारी चालाकिया होती है जन्दगी में लोग आपके साथ बहुत सारी चालाकिया कर देती हैं लोग आपको कुछ भी बोल कर आप से चीज़े ले लेते हैं और आप देखते रहते हो right so कहीं न कहीं मुझे लगता है आपके साथ बहुत चालाकी हो जाते हैं जिवन में so आप अगर यह चालाके से परशान होकर में भी बहुत साथा hot हो किसे ने आपको cheat किया चालाक किया चाहे काम हो चाहे love हो जिस तरीके से चीज़ें हो रही थी आप आपने दिखा कि लोग इतने भी चालाक होते हैं तो और यहां पर message में मुझे पिक हो रहा है कि आप उसे वे जिसे तो एक तो hot थे दूसरा मुझे यहां पर ऐसा दिख रहा है कुछ trick आजमाने की जरूरत है चाहे आपका new job हो business हो you know smartly आपको चीज़े handle करने की जरूरत है लोग आज कल की दुनिया में buttering बहुत होती है आपको वो सब जादा करने की जरूरत नहीं है लेकिन आप थोड़ा सा तो कर ही सकते हो क्योंकि दुनिया जैसा चल रही है हमें definitely वैसा चलने की जरूरत है तो थोड़ा सा आप भी you know आप अपने plans को किसी के तार share मत करो मज़े से लग रहा है लोग आपकी plans को ले रहे हैं और अपने फायदे के लिए यूज़ करें so don't share your plan with others okay फिर हमारे पास से pleasure okay divine goddesses तो हो सकता है आपको बहुत जल्दी किसी चीज से pleasure मिलने वाली है खुशी मिलने वाली है या फिर आपको जो चीज pleasure देता है खुशी देता है वो चीज आपको मिलेगी छीके आपका बुरा वक जैसे ही खतम होगा आपको एक pleasure मिलना स्टार्ट होगा राइट हो सकता है 7-8 मन्थ में आपका बुरा वक बलकुल ही खतम हो जाए और आपको वो होता है ना inner peace आप अपने inner peace को फिर से पाने वाले हो जो आपने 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 काफे टाइम से खो दिया था यहां पर है adjustment are required कुछ adjustment आपको करने की definitely जरूरत है जैसे मैंने बोला कि सीधी उंगली से घी नहीं निकलता है तो तेड़ा करना पड़ता है तो कुछ adjustment यहां पर मुझे दिख रही है हम जैसे चाहतेंगे जिंदकी में हमें वैसे हर्ट चीज नहीं मिलती है सो हमें compromise, adjustment यह सब करना पड़ता है तो आपको थोड़ा सा जरूरत है हम चाही जितना भी अच्छा पाने की कोशिश करें जितना भी अच्छा चाहें हमें मिलता वही है जो हमारी किस्मत में होता है सो definitely यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आपको किस्मत के भरोसे सब कुछ छोड़ना चाहिए आपका जो बुरा वक्त है आप उसको खतम नहीं कर सकते हो लेकिन आप इसमें एक strength रख सकते हो किस्मत जब आपको देगी वो आपको सारी खुश्या देगी लेकिन उससे पहले आपको भी कुछ कर्म करने की ज़रुरत है लाइक तो आप कर्म करो और बाकी सब किस्मत के उपर छोड़ दो next हमारे पास है honesty तो यहां पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ज़ादा honest person हो आप सच बूलने में बिलीव रखते हो आप ज़ादा you know buttering ज़ादा नहीं करते हो इसलिए शायद आपके लिए cards अल्लीडी आ गया कि थोड़े सा buttering करो आप शायद किसी को you know अच्छा अच्छा नहीं सुनाते हो ता कि आपका काम वगेरा हो जाए आप बहुत ज़ादा honest person हो and right buttering करना मतलब यह नहीं होता है कि जूट बोलना होता है सिर्फ थोड़ा सा you know कुछ अच्छे इच्छी बाते बोलना इसका मतलब यह नहीं कि आप बहुत जूट बोल रहे हो या फिर बहुत जूट बोलते हो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका जो honesty है वो आपको बहुत आगे तक लेके जाएगी दो messages यहाँ पर मुझे मिल रही है कि जादा honest जिस honest होने से आपको कुछ हार्म पहुँचे जिसे कि हम कड़वा सच बोलते हैं तो you know लोगों को hurt हो जाती है आपको इस तरीके के कड़वा सच नहीं बोलना है और बाकी अगर आप बहुत जादा अभी जूट बोल रहे हो या फिर अपने काम हासिल करने के लिए आप कुछ भी कर रहे हो तो आपको थोड़ी सी honest track पर आने के जरूरत है सच्चाई यहाँ पर जो है जो truth है वो आप बहुत जल्दी आपको सुनने के लिए मिलेगा राइट जैसे कि आप कुछ चीज अगर जानने ही पा रहे थे आपको समझ नहीं आ रहा था कि कौन कैसा है आपके सामने कौन कैसा है आपके बीचे कौन कैसा है तो बहुत जल्दी आपको ये जानने के लिए मिलेगा तो उसके लिए आपको परिशान होने की ज़रूरत नहीं है ये divine guide है कि truth आपके सामने आई जाएगा तो guys ये थी आपकी reading अगर आपको ये reading पसंद आई like करे, subscribe करे, bye guys Hello pile number 2 तो अगर 17 से लेकर 31 के बीच में आपका डिटो बहुत है तो ये आप लोगों की reading है let's see, आपके जिवन में आपका जो बुरा वक्त है वो कब खतम होगा, अच्छा वक्त कब आएगा right, so आपका जो भी messages है मैं यहाँ पर लेती हूँ और guidance जो है, वो हम बाद में देखेंगे guidance बहुत जरूरी होता है क्योंकि, क्या होता है न हम readings देख लेते हैं, guidance की हमें सक्त जरूरत होती है right, so पहला card हमारे पास है 10 of Cups Kansas, Scorpio, Pisces, Two of Swords, Gemini, Aquarius, Libra 10 of Wands again हमारा Aries, Leo, Sagittarius and again Cancer, Scorpio, Pisces okay, so guys मुझे ऐसा लग रहा है कि आप ना किसी चीज़ को लिकर confused हो आप अपनी life में कुछ चीज़ों को लिकर दो इनसान हो गया या फिर you know कुछ चीज़ों को लिकर आप confused हो या फिर आपको बहुत जादा नजर लगती है लोग आपकी growth के उपर बहुत जादा नजर लगाते है या फिर ऐसा projection जो होता है मतलब हमें कुछ-कुछ चीज़े समझ नहीं आता है सो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी जिंदगी में एक ऐसा phase चल रहा है जिसके वज़े से आपको कुछ समझ नहीं आ रहा है में क्या कनुशा है आप दो लोगों में confused हो या फिर दो situation कुछ भी है finance को लेकर हो सकता है career को लेकर हो सकता है family, love, किसको भी लेकर हो सकता है मुझे बहुत सारे लोगों के लिए लग रहा है परिशान होते हुए दिख रहे हो मुझे ऐसा लग रहा है जिसे आपको कुछ राहा नहीं मिल रहा है आप बहुत जादा परिशान हो आप बहुत कुछ करने के कोशिश कर रहे हो आप बहुत हाथ पेर मार रहे हो situation को सही करने के लिए प्रिखास करके अगर आप अपने करियर आप अपने मनी के लिए देख रहे हो तो आपको ऐसा लग रहा है बस कहीं से मुझे एक राइट पाथ मिल जाए जहां से मैं इंकम अच्छा करना स्टार्ट करो या फिर यूदो ग्रोथ मुझे अच्छा मिलना स्टार्ट हो जाए आपको प्लानिंग करने के जरूर है थे कि किस तरीके से चीज़े होगी मुझे आपके लिए बहुत चल्दी आपका बुरा वक्त डेफिनेटली आपका बुरा वक्त शायद दो साल से या फिर दो महीनों से या फिर एक साल से या फिर दस हपतों से या फिर दस महीनों से चल रहे थे love expect कर रहे थे खास करके अगर आप अपने partner का wait कर रहे हो लाइक अपने ex partner का तो वो ex partner आपकी जिंदगी में फिर से मुझे लोटते हुए दिख रहे हैं शादी का बहुत सारे लोगों का यहां पर इंतिजार है शादी को लेकर 10 महीने एक साल से आप शादी का wait कर रहे हो तो बहुत जल्दी आपका इसी साल के अंदर में भी हो सकता है यह जो है तो definitely कोई person है आपके दिमाग पर उनकी तरब से कोई answer नहीं मिल रहा है तो definitely यहां पर मुझे एक clear answer आपको मिलता हुआ दिख रहा है मुझे बहुत सारे फीमेल यहां पर conceive करते हुए दिख रहे हैं बस बात यह है कि अभी आपकी जो परिशानी है वो आपके दिमाग का है मतलब आपकी जो चारोड situation है वो इतना खराब नहीं है बट आप बहुत सादा सोच रहे हूँ आपकी thinking ओके यहां पर three of cups है again Cancer Scorpio Pisces and Hierophant okay Taurus Energy देखिए मुझे यहां पर ऐसा लग रहा है कि आपको कोई फ्रेंड से बहुत अच्छी फायदा मिल सकता है अगर आप business वगेरा कर रहे हो love के relationship में भी यहां पर मुझे overall एक किसी की guidance की जरूरत दिख रही है जैसे कि आप किसी knowledge is person की guidance लो कहीं पर भी आप रुक रहे हो business हो गया job हो गया काम हो गया love life हो गया आप कहीं पर रुक रहे हो तो आप किसी की guidance लो जिसको आप बहुत अच्छा मानते हो या फिर जिसको spirituality का ध्यान है अगर आप कहीं अपनी life में अटक रहे हो इस वक्त मुझे असा लग रहे है आप इतने जादा परिशान हो आपको एक vacation की जरूरत है आपको एक vacation की जरूरत है शायद काफी time से आपको कोई vacation पर नहीं करे हो तो आपको एक छुट्टी की जरूरत है जिससे आप चिल कर सकते हो तो मैं आपको suggest करूंगी थोड़ा सा चिल करके आओ परिशानी को साइड में रखो चिल करके आओ अगर आपको कहीं पर बाहर जाना घूमना फिरना पसन नहीं है तो आप ये भी कर स सकते हो चुप होकर वहां बैठ सकते हो तो वह भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा right let's see आपके लिए बाकी messages यहाँ पर क्या है gossip है यहाँ पर okay मुझे ऐसा लग रहा है कि लोग आपके पीट पीछे में भी बहुत जादा gossip कर रहे है तो आप बहुत जादा परशान हो लोगों की बातों से शायद आपके पीट के पीछे कुछ लोग you know आपके बारे में gossip करते हैं आपको ऐसा लग रहा है क्या करूं मैं gossip का ही लोग क्यों इतने जादा gossip कर रहे हैं मेरे बारे में बात कर रहे हैं तो just ignore लोगों का काम है बोलना आप जितना लोगों की बात सुनो के उतना परशान होगे तो gossip से gossip सुनना बंद करो दूसरा जैसे यह gossip मुझे एक और message भी यहाँ पर दे रहा है कि किसी से बातचीत क करो शायदा किसी से बोलते नहीं हो कि मेरा ये problem है मुझे ये problem है मेरा ये हुआ है वो हुआ है सही इंसान देखकर आपको definitely बात करने की जरूरत है सही इंसान देखकर अगर बात करोगे तो आपकी परिशानी की solution आपको मिल सकती है right क्योंकि इंसान जो है सही अगर हम चुने देंगे वो हमें सही guidance देंगे वरना लोग तो हसने के लिए हमारे पीछे हैं ही right so आपको जरूरत है यहाँ पर थोड़ी सी बासचीत करने की बाकि मुझे असा लग रहा है कि आपकी चारों तरफ अगर ऐसे लोग हैं जो आपको ऐसे देख रहे हैं कि आप उनसे अलग हो त आपको इस नजरिये से देखते हैं कि यह कोई भी situation में आप कैसे अलग रह रहे हो कैसे अलग सोच रहे हो लोग आपको खुद की तरह बनाने की कोशिश कर रहे हैं तो आपको जरूरत नहीं है किसी की तरह बनने की आप आप में ही unique हो right next card हमारे पास है compromise okay मुझे से लग रहा है कि कुछ चीजों में आपको compromise करने की जरूरत पर सकती है ठीक है आप बहुत कुछ expect कर रहे हो बहुत higher expectations है आपके बट वो you know देखो हम हम जो चाहते हैं वो जंदगी नहीं होती है आप में तो वो dialogue सुनाई होगा जो हमारे सत होती है वो जंदगी है right so compromise भी बहुत ही जाद need है आज की दुनिया में so आपको कुछ चीजों में compromise करना पड़ सकता है जाहे वो दोस्त हो जाहे वो प्यार हो जाहे वो काम हो so आप किसी के साथ compromise या फिर situation के साथ आप थोड़ा सा you know अपने expectation आप जितनी ऊपर expect कर रहे हो थोड़ा सा आप अपने expectation को कम कर दो because या पर मुझे सा लग रहा है कि बहुत higher expectation आपके लिए काम नहीं करने वाले ही थोड़ा सा अपनी level को नीचे लाओ मतलब अपनी जो उमीद है उनको थोड़ा सा आप कम कर दो वो आपके लिए जादा बहतर रहेगा क्योंकि सब जो चीछ स्टार्ट होती है वो level 1 से ही स्टार्ट होती है पहले आपकी परिशानी खतम तो हो जाने दो फिर उसके बाद हम देखेंगे कि आगे कैसे बढ़ना है फिर आपके लिए है फैरी क्लाइमिक्स अप्रोचेज मुझे तर लग रहा है आप इस सब्सक्राइब खुद के उपर बहुत जादा फोकस कर रहें वो like me me and me my you know my career my business my success my job my money तो आपको थोड़े chill out होने के जरूरा थे my my आप खुद me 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 ऐसा my me ऐसा आपको दमाग में नहीं लाना है चीक है तो आपको ये नहीं करना है तुसरा मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके साथ जिंदगी में कुछ you know आपके लाइप में कुछ मुवी में चैसे होता है कुछ unexpected जो आपके जिंदगी को बदलेगा कुछ अच्छा होगा जो अच्छा वक्त आपके लिए आएगा वो आप ही लाओगे किसी से guidance लेकर लाओगे परशानी से दूर रहकर ही लाओगे तो आपको जादा खुद के उपर इस से focus नहीं करना है आपको focus करना है आपने अलरी जितनी यूँ परशानी आप दिमाग में भरके रखी है हर situation के लिए आप उसको दिमाग से निकालो फिर हमारे पास है manifestation ये आपका final card है manifestation आपने ये तो सुनाई होगा manifestation क्या होता है हम कुछ चीज अगर हासल करना चाहते हैं कुछ चीज हमें बुरी तरीके से चाहिए हमें manifestation करने की ज़रूरत है आप manifest करो अगर आपको manifestation टेकनिक बहुत मुश्किल लगता है 333, 555 या फिर visualize तो बहुत easily कोई भी इंसान कर देता है तो आप बैट कर visualize करो तो मुझे यहाँ पर strong message आपकी लिए पिक हो रहा है कि manifestation करो बहुत सारे चीज आपको मिलेगी जिंदगी में final card हमारा है taking risk बहुत noise है बाहर तो आप ignore करना इस noise को taking risk है यहाँ पर तो आपको इस वफ कोई risk step लेनी की जरूरत है अगर आप चाहते हो मेरा ये काम वो आप पीछे हटने की जरूरत नहीं है पीछे हटने का वक्त नहीं है आपको एक risk step लेनी की जरूरत है right क्योंकि अब भी मुझे अगर आप पीछे हटोगे तो मुझे आपका काम और भी delay होता हुआ दिख रहा है आपका अच्छा वक्त और भी delay होता हुआ दिख रहा है यह आपके उपर depend एक तो manifestation दूसरा guidance दीसरा थोड़ा chill करो और चोथा risk लो यह थी आपकी reading गाईस अगर आपको यह reading पसंद आई लाइक करना ना भूले subscribe करें मेरे चानल को बाई गाईस